नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सपने में पत्थर का ढेर देखना कैसा होता है। अगर आपको सपने में पत्थर का ढेर दिखाई देता है तो ये शुभ है या अशुभ है, आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे। इसीलिए आपसे अनुरोध है वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखें ताकि प्रभु की कृपा आप पर बनी रहे और आपके जीवन में स्थितियां सदैव मंगलमयी बनी रहे। अगर आपको सपने में पत्थर का ढेर दिखाई देता है तो ये सपना अच्छा भी हो सकता है, खराब भी हो सकता है। बस फर्क इस बात से पड़ता है कि सपने में आपने अपने आप को कौन सी अवस्था में देखा है। अगर आप सपने में बहुत सारे पत्थर देखते हैं या पत्थरों का ढेर देखते हैं और उसी बीच उस पत्थर पर चढ़कर आप शिखर वाले पत्थर पर जाते हैं तो ये अच्छा माना जाता है। ये सपना आपको बताता है कि आने वाले समय में आम तब आप जो है तमाम बाधाओं को नांघ कर अपने शिखर को प्राप्त कर सकते हैं। इसके विपरीत अगर आप सपने में देखते हैं कहीं आप रास्ते में जा रहे हैं और आपके रास्ते में जो है पत्थर का ढेर आ गया है तो ये सपना आपको बताता है कि आप जो भी कार्य करना चाहते हैं, जो भी आपका उद्देश्य है, जो भी आपका टारगेट है, उसमें आने वाले समय में बाधाएं उत्पन्न हो सकती हैं, जो आपके लिए बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होती है। वहीं बात कर लेते हैं, अगर आप सपने में देखते हैं कि आप अपने किसी निर्माण हेतु पत्थर अपने घर पे ला रहे हैं और उनकी कटाई छटाई करवा रहे हैं या उनका जो है निर्माण हेतु अपने घर में प्रयोग कर रहे हैं, अगर ऐसा सपना आपको आता है तो ये सपना अच्छा होता है। ये सपना आपको बताता है कि आने वाले समय में आप किसी विशेष कार्य को अंजाम दे सकते हैं। कुल मिला के ऐसा सपना आपको संकेत देता है कि आने वाले समय में आप अच्छे कार्य में इन पत्थरों का और इन बाधाओं का प्रयोग कर सकते हैं। वहीं बात कर लेते हैं, अगर आप सपने में देखते हैं कि आप जो है किसी दूसरे के द्वार पर पत्थर लगा रहे हैं तो ये सपना आपको बताता है कि आने वाले समय में आप किसी के लिए बुरा सोच रखते हैं या आपके माध्यम से बुरा कार्य हो सकता है, जो कि ये सपना आपको संकेत देता है कि आने वाले समय में आप बुरा कार्य करने से बचें।